Hello दोस्तों, AZ electrical works YouTube channel में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। तो चले दोस्तों, आज हम लोग सीखेंगे बेसिक रेफ्रिजरेशन सर्कल के बारे में। दोस्तों बेसिक रेफ्रिजरेशन सर्कल, दोस्तों देखिए, आप फ्रिज में काम करते हो, deep freezer में काम करते हो, ac में काम करते हो, तो आपको काम करने से पहले, कोई भी कूलिंग सिस्टम में आपको काम करने से पहले आपको जानना जरूरी है कि हम लोग का जो फ्रिज होता है, ac होता है, deep freezer होता है, कोई भी कूलिंग सिस्टम है, वो किस तरह से काम करता है, किस तरह से जो है गैस को पूरा सर्कुलेट करता है सिस्टम का अंदर में। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों, हम लोगों का जो फ्रिज होता है, ac होता है, deep freezer होता है, वो दो भागों से मिल करके जो है काम करता है। एक होता है उसका ELECTRICAL सिस्टम, एक होता है उसका मैकेनिकल सिस्टम। ठीक है दोस्तों, ELECTRICAL सिस्टम क्या होता है, देखिए हम लोगों का, जैसे कि हम लोगों का फ्रिज, फ्रिज को चलाने के लिए, जैसे कि फ्रिज का कंप्रेसर को चलाने के लिए, लिए रिले ओवरलोड का ज़रूरत होती है। ठीक है, टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए थर्मोस्टेट का ज़रूरत होती है। ठीक है, उसको टेम्परेचर कंट्रोलर भी बोलते हैं। ठीक है, हम लोग का ac को चलाने के लिए जैसे कि देखिए पीसीबी, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड का वो हमें ज़रूरत होती है। ठीक है, ये हो गया इसका ELECTRICAL भाग, यानी कि ELECTRICAL कंपोनेंट। और मैकेनिकल कंपोनेंट है, देखिए मैकेनिकल कंपोनेंट जो हो, जिसका अंदर से गैस पूरा संचालित होता है, जिसका अंदर से गैस पूरा संचालित होता है और संचालित होकर के जो है कूलिंग जो है प्रोवाइड करता है, वो होता है इसका मैकेनिकल कंपोनेंट। ठीक है, यानी कि जिस जिस कंपोनेंट का अंदर से हम लोग को गैस पूरा सिस्टम का अंदर में घूमता है और कूलिंग प्रोसेस को कंप्लीट करता है, वो होता है हम लोग का मैकेनिकल सिस्टम। ठीक है, तो आज हम लोग जानेंगे बेसिक रेफ्रिजरेशन सर्कल। ठीक है दोस्तों, आप दोस्तों बेसिक रेफ्रिजरेशन सर्कल को सीख लेंगे तो आपको फ्रिज का 100% काम आप सीख जाएंगे। दोस्तों देखिए, यहाँ में जो है आपको प्रैक्टिकली सीखना, प्रैक्टिकली सीखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप थ्योरी ज़्यादा नहीं सीखेंगे तो कोई फ़र्क नहीं है, लेकिन आपको प्रैक्टिकली सीखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप काम करने जाएंगे, देखिए हम लोग तो गरीब गरीब है, हम लोग को काम, काम करके कुछ कमाई, अ, कमाई कर सकते हैं कि काम करके जो है हम लोग का जो परिवार जो है पाल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ में जो है हम लोग का प्रैक्टिकली हम लोग काम करेंगे तो हम लोगों को जो है प्रैक्टिकल का ऊपर में फोकस ज़्यादा करना है। ठीक है, प्रैक्टिकली हम लोग सीखेंगे तो बहुत अच्छा होगा हम लोगों के लिए। ठीक है दोस्तों, तो जो है प्रैक्टिकली आप लोगों को जो है हम सिखाऊंगा, थ्योरी ज़्यादा नहीं सिखाऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों हम लोगों का जो बेसिक रेफ्रिजरेशन सर्कल होता है, बेसिक रेफ्रिजरेशन सर्कल का अंदर में जो हम लोगों का क्या क्या कंपोनेंट आता है वो पहले जान लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ में सबसे पहले जो है कंप्रेसर रहेगा। कंप्रेसर एक बात यहाँ मैं बता दूं दोस्तों, कंप्रेसर को आप देखिए ELECTRICAL कंपोनेंट भी बोल सकते हैं और मैकेनिकल कंपोनेंट भी बोल सकते हैं, क्योंकि देखिए कंप्रेसर का अंदर में, देखिए कंप्रेसर का अंदर में कंप्रेसर मोटर रहता है। ठीक है दोस्तों, कंप्रेसर मोटर रहता है, कंप्रेसर में सप्लाई आता है, कंप्रेसर स्टार्ट होता है। यहाँ में इसमें मोटर रहता है और इसमें देखिए हम लोग का जो रेफ्रिजरेंट है यानी कि गैस है, वो गैस भी इसमें रहता है। ठीक है दोस्तों, इसीलिए इसका जो है मैकेनिकल कंपोनेंट भी बोलता है और इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट भी बोलता है, ठीक है दोस्तों। यानी कि कंप्रेसर रहेगा, कंप्रेसर का बाद रहेगा क्या रहेगा दोस्तों, कंडेंसर रहेगा, कंडेंसर का बाद क्या रहेगा दोस्तों, फिल्टर रहेगा। देखिए फिल्टर रहेगा, फिल्टर का बाद रहेगा दोस्तों कैपिलरी ट्यूब, और कैपिलरी ट्यूब का बाद रहेगा हम लोग का कूलिंग कॉइल यानी कि इवापोरेटर। तो कितना कंपोनेंट हो गया दोस्तों, कंप्रेसर एक हो गया, ये जो कंडेंसर दो हो गया, ये जो फिल्टर है फिल्टर तीन हो गया, ये जो कैपिलरी ट्यूब है कैपिलरी ट्यूब चार हो गया, और जो हम लोग का कूलिंग कॉइल है कूलिंग कॉइल पाँच हो गया। यानी कि ये जो पांच कंपोनेंट जो है, पांच कंपोनेंट मिल, मिल करके जो है हम लोगों का जो बेसिक रेफ्रिजरेशन सर्कल है, ये बेसिक रेफ्रिजरेशन सर्कल कंप्लीट होता है, ठीक है दोस्तों। बेसिक रेफ्रिजरेशन सर्कल कंप्लीट होता है। तो चलिए दोस्तों, काम कहाँ से शुरू होता है, ठीक है दोस्तों, स्टेप बाय स्टेप हम लोग सीखेंगे। दोस्तों काम जो है, काम यहाँ से शुरू होता है। देखिए हम लोगों का जो कंप्रेसर होता है, कंप्रेसर क्या होता है, कंप्रेसर होता है रेफ्रिजरेटर यानी कि फ्रिज और AC, refrigerator and air conditioning का हार्ट होता है दोस्तों कंप्रेसर, ठीक है। कंप्रेसर का अंदर में गैस होता है, ठीक है, गैस होता है, कंप्रेसर ऑयल होता है, और क्या क्या होता है। देखिए दोस्तों इसका अंदर में जो है पिस्टन असेंबली होता है, यानी पिस्टन, पिस्टन असेंबली होता है। पिस्टन जो है डाउन और अप, यानी कि डाउन और अप पोजीशन में इसको काम करता है, ठीक है दोस्तों। देखिए हम लोग का जो ये फ्रिज का कंप्रेसर है, फ्रिज का कंप्रेसर को चलाने के लिए हम लोग का रिले ओवरलोड का ज़रूरत होती है, ठीक है, रिले ओवरलोड का ज़रूरत होती है। रिले ओवरलोड देखिए फ्रिज का तीन पिने होती है, इस तरह से देखिए, इस तरह से तीन पिने आपको देखने को मिलेगा। कोई भी फ्रिज का कंप्रेसर हो, जो ac का कंप्रेसर हो, ठीक है, और जो deep freezer का कंप्रेसर हो, कोई कूलिंग सिस्टम का कंप्रेसर में जो है आपके तीन पिने दिखेगा। इसमें जो है एक पिन होएगा इसका कॉमन, एक पिन होएगा इसका रनिंग, एक पिन होएगा स्टार्टिंग। इसमें जो है इसका अंदर में जो है कंप्रेसर मोटर है, कंप्रेसर मोटर में जब सप्लाई आए, आएगा दोस्तों, सप्लाई जब इसमें आएगा रिले ओवरलोड के थ्रू, तब क्या होएगा, एक कंप्रेसर जो है स्टार्ट होएगा, कंप्रेसर स्टार्ट होएगा। और कंप्रेसर स्टार्ट होने के बाद इसका अंदर में जो पिस्टन है, पिस्टन क्या करेगा, गैस को चाप देगा, गैस को चाप देगा दोस्तों, यानी कि प्रेशर क्रिएट करेगा गैस के ऊपर में पिस्टन, ठीक है। और गैस को प्रेशर क्रिएट जब करेगा तो अब गैस क्या करेगा, गैस बाहर की तरफ निकालने का कोशिश करेगा, ठीक है दोस्तों। इस तरह से कंप्रेसर काम करता है। देखिए हम लोग का जो कंप्रेसर होता है, हम लोग का कंप्रेसर का अंदर में जो गैस होता है यानी कि रेफ्रिजरेंट होता है, हम लोग का जो फ्रिज होता है, ठीक है, हम लोग का जो फ्रिज होता है, deep freezer होता है, उसमें ज़्यादातर क्या क्या यूज़ होता है, उसमें ज़्यादातर देखिए हम लोग का जो आर वन थ्री फोर एक गैस है, ठीक है दोस्तों, ये देखिए हम लोगों का R one three four gas यानी कि रेफ्रिजरेंट है, हम लोग का फ्रिज में और deep freezer में ज़्यादातर यूज होता है, ठीक है दोस्तों। और कौन सा गैस यूज होता है दोस्तों फ्रिज में, deep freezer में, देखिए आर एम ए, एम ए देखिए आर सिक्स हंड्रेड गैस है, ठीक है, आर सिक्स हंड्रेड जो गैस है ये फ्रिज और deep freezer में ज़्यादातर यूज होता है, ठीक है दोस्तों, फ्रिज और deep freezer में ज़्यादातर यूज होता है। आर इधर में देखिए आर ट्वेंटी टू, ठीक है। आर ट्वेंटी टू जो गैस है ये हम लोगों का AC में यूज़ होता है, ठीक है दोस्तों। और भी यूज़ होता है, देखिए आर फोर टेन ए, ठीक है, आर चार सौ दस यूज होता है, आर थर्टी टू जो है, आर बत्तीस जो है AC में यूज होता है, ठीक है दोस्तों। ये हो गया इसका रेफ्रिजरेंट यानी कि जो हो गैस, ठीक है। तो दोस्तों कौन कौन सा गैस तो यूज़ होता है ये कंप्रेसर में, वो तो हम लोग जान लिया है। देखिए दोस्तों अभी रेफ्रिजरेशन जो सर्कल है, देखिए हम लोग का कंप्रेसर है, कंप्रेसर कंप्रेसर आप देखेंगे तो कंप्रेसर के तीन लाइन रहेगा, ठीक है दोस्तों। तीन लाइन कंप्रेसर का आपको देखने को मिलेगा। देखिए इसमें से एक लाइन होएगा इसका चार्जिंग लाइन, एक लाइन होएगा इस, इसका डिस्चार्ज लाइन, एक लाइन होएगा इसका सक्शन लाइन, ठीक है दोस्तों। तो एक लाइन होएगा इसका चार्जिंग लाइन। देखिए दोस्तों ये जो लाइन है इसमें जो है ये वाल्व लगा है, पिन वाल्व लगा है, इसका नाम क्या है? इसका नाम है दोस्तों एन आर वी वाल्व। इसका क्या नाम है? एन आर वी वाल्व, यानी कि नॉन रिटर्न वाल्व, यानी कि जो हम लोग का इसका अंदर में जो गैस रहेगा वो गैस को बाहर नहीं निकलने देगा। इसके, इसके लिए इसी का नाम है नॉन रिटर्न, यानी कि रिटर्न नहीं आने देगा, ठीक है दोस्तों, यानी कि नॉन रिटर्न वाल्व, इसका नाम है एन आर वी वाल्व, ठीक है दोस्तों। तो आपको क्या करना है, देखिए आपको जब आप गैस चार्जिंग करेंगे, इसमें जो फ्रिज में गैस चार्जिंग करेंगे तो आपको ये वाल्व आपको लगाना जरूरी है। इसका अंदर में देखिए, इसका अंदर में एक वाल्व होता है, देखिए इसका अंदर में एक पिन टाइप का होता है, ठीक है दोस्तों। इसको खोल, इसको खोल के आपको जो है इसमें ब्रेजिंग करना है। आप जब इसको लगाएंगे ना, इसको लगाएंगे, देखिए हम दिखा देते हैं। आप जब इसको जब लगाएंगे ना, चार्जिंग लाइन में जब इसको लगाएंगे ये नॉन रिटर्न वाल्व यानी कि एन आर वी वाल्व को, तो इसका जो पिन है, देखिए इसका जो पिन है, पिन आपको खोल लेना है। इसका ऊपर का जो इस तरह से कैप लगा हुआ होएगा, ये जो कैप है, एक कैप से आपको जो है, ये देखिए एक कैप से जो है इसका जो है आपको इस तरह से, इस तरह से अंदर तरफ जो है इसको घुमाना है इस तरह से, तो इसका अंदर में एक पिन इसका बाहर आएगा। देखिए इसका एक पिन बाहर आ जाएगा। देखिए इस तरह से आपको ये पिन जो है, ये पिन आपको निकाल लेना है। निकाल के जो है इसका यहाँ से ये जो है इसमें ब्रेजिंग कर देना है, क्योंकि आप पिन नहीं निकालेंगे तो देखिए ये पिन का जो रबर होता है ना दोस्तों, ये रबर जो है जल जाएगा ब्रेजिंग करने के टाइम, ठीक है दोस्तों। ये गर्म होएगा तो ये गर्म से जल जाएगा और गैस ऐसे लीकेज होएगा, बाहर आएगा, ठीक है। तो आप जब गैस चार्जिंग करने जाएंगे ना तो आपको जो है सबसे पहले ये चार्जिंग लाइन में, यानी कि ये चार्जिंग लाइन है दोस्तों, यहाँ ये जो है गैस को बाहर नहीं निकलने देगा। और क्या है इस, इसका नाम है चार्जिंग। चार्जिंग मतलब क्या होता है दोस्तों, यहाँ में जो है हम लोग गैस चार्ज, चार्ज कर सकते हैं, यानी कि गैस फ्रिज का अंदर डाल सकते हैं, ठीक है। कोई भी टाइम हम लोग का जो फ्रिज का गैस लीकेज हो जाता है, चोकिंग हो जाता है, तो हम लोग क्या करते हैं, या इस, इससे जो है ये चार्जिंग लाइन से गैस डाल सकते हैं और गैस चेकिंग कर सकते हैं। इसमें से जो गैस हम लोग चेकिंग कर सकते हैं कितना गैस है हम लोग का फ्रिज में अभी गैस है कि नहीं। तो ये हो गया इसका चार्जिंग लाइन, ठीक है दोस्तों, क्लियर है। तो आपको जब ये चार्जिंग लाइन में पिन वाल्व लगाने, यानी कि नॉन रिटर्न वाल्व इसमें जब लगाएंगे तो ये पिन आपको निकाल के ये ब्रेजिंग करना है, ठीक है दोस्तों। ये हो गया इसका चार्जिंग लाइन, ठीक है। और कौन सा कौन सा लाइन रहेगा देखिए, देखिए दोस्तों ये हो गया इसका चार्जिंग लाइन, और इधर एक लाइन है और इधर एक लाइन है, ठीक है दोस्तों। तो ये जो लाइन है दोस्तों, इधर में जो है डिस्चार्ज लाइन। दोस्तों डिस्चार्ज लाइन कैसे पहचानेंगे दोस्तों, डिस्चार्ज लाइन यानी कि डिस्चार्ज लाइन डिस्चार्ज लाइन जो है, देखिए दोस्तों डिस्चार्ज करना यानी कि जो है डिस्चार्ज करना यानी कि बाहर की तरफ गैस को फेंकना, ठीक है, डिस्चार्ज यानी कि डिस्चार्ज करना यानी बाहर की तरफ गैस को फेंकना है। और ये जो लाइन है दोस्तों इसका नाम है सक्शन लाइन, सक करना, सक्शन लाइन यानी कि अंदर तरफ गैस को खींचना यानी कि सक्शन करना यानी कि सक करना, ठीक है दोस्तों। यानी कि ये हो गया इसका डिस्चार्ज लाइन, ये हो गया इसका सक्शन लाइन। देखिए दोस्तों डिस्चार्ज लाइन और सक्शन लाइन कैसे पहचानेंगे, तो देखिए दोस्तों फ्रिज में जब आप गैस चार्जिंग करने जाएंगे, देखिए देखिए दोस्तों दो दो प्रकार का पाइप आपको जरूरत होगा, ठीक है दोस्तों। और फ्रिज में जब आप काम में जाएंगे तो दो प्रकार, जो सक्शन लाइन में अलग पाइप होगा, डिस्चार्ज लाइन में अलग पाइप होगा। देखिए दोस्तों हम लोग का जो डिस्चार्ज लाइन में जो पाइप यूज़ होता है वो पाइप कितना नंबर का होता है, ठीक है दोस्तों। आप दुकान में जाएंगे तो आपको ये पूछेगा कि कौन सा पाइप आपको चाहिए, तो आप देखिए आप डिस्चार्ज लाइन में आप पाइप लगाएंगे तो कौन सा पाइप बोलेंगे। देखिए ये जो पाइप है, ये जो पाइप है, देखिए डिस्चार्ज लाइन में जो पाइप लगा हुआ होता है वो पाइप होता है दोस्तों सोरू पाइप, ठीक है दोस्तों। वो पाइप होता है सोरू पाइप, वो कितना नंबर का होता है, तो दोस्तों ये पाइप जो है डिस्चार्ज लाइन में लगा हुआ रहता है, ये होता है तीन बटे सोलह यानी कि थ्री बाई सिक्सटीन, तीन बटे सोलह जो पाइप होता है वो होता है दोस्तों डिस्चार्ज लाइन के लिए, ठीक है। तीन बटे सोलह यानी कि थ्री बाई सिक्सटीन पाइप आपको बोलना है दुकान में जाकर, ठीक है। तो जो मेरा को थ्री बाई सिक्सटीन पाइप दीजिए, तो वो जो डिस्चार्ज लाइन लाइन में जो पाइप रहेगा वो होता है दोस्तों थ्री बाई सिक्सटीन यानी कि तीन बटे सोलह नंबर पाइप, ठीक है। और जो सक्शन लाइन यानी कि सक्शन लाइन जो सक्शन लाइन जो लाइन हमेशा ठंडा रहता है, ठीक है दोस्तों, सक्शन लाइन जो गैस कंप्रेसर का अंदर में रिटर्न आता है, ठीक है दोस्तों, पूरा सिस्टम में घूम करके जो गैस रिटर्न आता है वो होता है सक्शन लाइन। तो आप सक्शन लाइन में पाइप लगाना चाहते हैं तो आप कितना नंबर का पाइप बोलेंगे। देखिए दोस्तों ये पाइप देखिए, ये पाइप देखिए, ये पाइप थोड़ा मोटा है, ठीक है। इसका तुलना में देखिए, इसका तुलना में देखिए ये ये जो ये जो पाइप है ये डिस्चार्ज लाइन का पाइप था, ये पाइप देखिए कितना शुरू है और ये पाइप देखिए थोड़ा मोटा है, ठीक है। ये सक्शन लाइन में जो पाइप रहेगा वो पाइप मोटा रहेगा, ठीक है दोस्तों, ये पाइप मोटा रहेगा। तो ये कितना नंबर का होएगा दोस्तों, ये होएगा वन बाटे फोर यानी कि एक बटा चार, एक, एक बटा चार नंबर का, ठीक है दोस्तों, यानी कि वन फोर यानी कि one four pipe, one four. आप जब ये पाइप लगाएंगे सक्शन लाइन में तो आप दुकान में जाके बोलना कि मेरे को वन फोर पाइप दीजिए, यानी कि एक बटा चार नंबर का पाइप होता है दोस्तों सक्शन लाइन के लिए। और जो डिस्चार्ज लाइन होता है, डिस्चार्ज लाइन का पाइप होता है थ्री बाई सिक्सटीन नंबर, ठीक है दोस्तों। तो अब ये पाइप क्लियर हो गया। अभी देखिए दोस्तों जब हम लोगों का फ्रीज का अंदर में इलेक्ट्रिकल सप्लाई, ये जो तीन पिने हैं ना दोस्तों, ये जो तीन पिने हैं, ये जो तीन पिने हैं, तीन पिने में जब रिले ओवरलोड का थ्रू जो है कंप्रेसर में जब सप्लाई आएगा तो कंप्रेसर का अंदर में पहले बोला है कि, कि गैस रहेगा यानी कि रेफ्रिजरेंट रहेगा, ठीक है दोस्तों। और क्या रहेगा, इसका अंदर में पिस्टन असेंबली रहेगा। तो इसका अंदर में जो है कंप्रेसर मोटर है, कंप्रेसर मोटर में जब सप्लाई आएगा तो एक क्या करेगा, कंप्रेसर जो है कंप्रेस करेगा गैस को, यानी कि गैस को चाप देगा, ठीक है दोस्तों। गैस को जब चाप देगा वो गैस क्या होगा, हाई प्रेशर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों।
गैस जब हाई प्रेशर हो जाएगा तो ये गैस जो है बाहर की तरफ निकलने का कोशिश करेगा। तो वो कहाँ से निकलेगा दोस्तों, देखिए डिस्चार्ज लाइन, यानी कि डिस्चार्ज करना, जो डिस्चार्ज लाइन से ये बाहर की तरफ निकलेगा गैस, ठीक है। कंप्रेसर से जो है डिस्चार्ज लाइन आया है, डिस्चार्ज लाइन से गैस आएगा, ठीक है दोस्तों। डिस्चार्ज लाइन से सब जब गैस आएगा तो ये हाई प्रेशर से गैस आएगा, ठीक है दोस्तों। हाई प्रेशर से गैस यानी कि रेफ्रिजरेंट जो है बाहर की तरफ आएगा और डिस्चार्ज लाइन में उस टाइम हाथ लगाएंगे ना दोस्तों, डिस्चार्ज लाइन जो है ध्यान रखना हमेशा गर्म रहता है, ठीक है दोस्तों। डिस्चार्ज लाइन हमेशा गर्म रहता है, ठीक है। तो डिस्चार्ज लाइन से गैस आकर के कहाँ जाएगा, देखिए डिस्चार्ज लाइन से गैस बाहर की तरफ निकल के जो है कंडेंसर में जाएगा, कंडेंसर में जाएगा, ठीक है दोस्तों। देखिए ये डिस्चार्ज लाइन से गैस यहाँ से जा करके ये जो है कंडेंसर में जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ से जब गैस निकलेगा तो यहाँ में प्रेशर और टेम्परेचर, ठीक है दोस्तों, यहाँ में ये, ये तो ये पाइप जो है गर्म रहेगा, यहाँ में प्रेशर और टेम्परेचर यानी कि हाई प्रेशर से गैस बाहर जाता है और टेम्परेचर, यहाँ में प्रेशर और टेम्परेचर बहुत ज़्यादा रहेगा, यानी कि मान के चलिए अब 60 से 70 डिग्री सेंटीग्रेड जो है यहाँ में टेम्परेचर रहेगा, यानी कि गर्म रहेगा और प्रेशर जो है इसका बहुत ही ज़्यादा रहेगा, ठीक है दोस्तों। ये गैस जा करके कहाँ जाएगा, देखिए ये गैस जा करके जो है कंडेंसर में एंट्री होगा, ठीक है दोस्तों। ये गैस जा करके जो है डिस्चार्ज लाइन से जा करके जो है कंडेंसर में, कंडेंसर में एंट्री होगा, ठीक है दोस्तों। और कंडेंसर में एंट्री होने के बाद कंडेंसर क्या है, देखिए कंडेंसर जो है दोस्तों हीट रिजेक्ट कंपोनेंट, यानी कि हीट को जो है बाहर की तरफ फेंकेगा। किसका हीट को बाहर की तरफ फेंकेगा, जो गैस का हीट है, गैस का हीट है, गैस का हीट को जो है बाहर की तरफ फेंकेगा और गैस का हीट को बाहर की तरफ फेंकने के साथ साथ गैस को जो है ठंडा करने, ठंडा करते जाएगा ये कंडेंसर, ठीक है। गैस का हीट को बाहर की तरफ फेंक देगा और, और जो है ये गैस को ठंडा करेगा, घुमा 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 करके जो है ठंडा करेगा। देखिए दोस्तों ये जो है रिंग रिंग टाइप का है, यहाँ से गैस घूमेगा, ये जो ये, ये, ये इसका ये जो है इसे सपोर्ट है, इसका फिन बोलता है, ठीक है दोस्तों। ये जो इसका सपोर्ट है और ये जो पाइप है, ये पाइप का अंदर से जो ये जो रिंग रिंग टाइप का है, ये पाइप का अंदर से जो गैस पूरा कंडेंसर में घूमेगा और गैस घूमने के बाद एक कंडेंसर जो है हीट को बाहर की तरफ फेंक देगा और फेंक करके जो है गैस को ठंडा कर देगा, ठीक है दोस्तों। तो देखिए डिस्चार्ज लाइन से जो गैस है, देखिए यहाँ से दिखा देते हैं, डिस्चार्ज लाइन से गैस बाहर की तरफ निकल, यहाँ से जब जाएगा ना दोस्तों तो इसका प्रेशर और टेम्परेचर, ठीक है ध्यान रखना, इसका प्रेशर और टेम्परेचर बहुत ज़्यादा रहेगा, ठीक है। और ये कंडेंसर में जब जाएगा ना, कंडेंसर में पूरा गैस घूमेगा और जितना घूमेगा जितना घूमेगा दोस्तों, ये यहाँ से देखिए यहाँ से पूरा घूमेगा ना, यहाँ से घूमेगा तो प्रेशर टेम्परेचर थोड़ा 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 करके डाउन होते रहेगा, ठीक है दोस्तों, थोड़ा थोड़ा करके डाउन होते रहेगा। और यहाँ में, यहाँ में जब आएगा, देखिए यहाँ में जब ये, ये होता है कंडेंसर का इनलेट, यहाँ से जो है डिस्चार्ज लाइन से गैस आ करके जो कंडेंसर के, कंडेंसर का यहाँ से जो है इनलेट होएगा, ठीक है, यानी कि यहाँ से एंट्री होएगा, ठीक है दोस्तों। और पूरा सिस्टम पूरा कंडेंसर में जो है गैस घूमने के बाद, ठंडा होने के बाद, ठीक है दोस्तों, यहाँ से आउट होएगा, ठीक है। और कंडेंसर का आउटलेट में क्या लगा रहता है दोस्तों, फिल्टर, ये ध्यान रखना। कंडेंसर का जो आउटलेट होता है, कंडेंसर का आउटलेट, आउटलेट में जो है फिल्टर लगा रहता है दोस्तों। ये क्यों लगा रहता है दोस्तों, देखिए ये फिल्टर यानी कि जो है फिल्टर करना यानी कि शुद्ध करना यानी कि फ़िल्टर करना, यानी कि देखिए हम लोग का जो गैस का अंदर में, ठीक है, गैस का अंदर में कोई भी कचरा वगैरह आ जाए, नमी वगैरह आ जाए, ठीक है दोस्तों, तो वो क्या करता है, वो सोख लेता है, यानी कि सक कर लेता है, यानी कि सकने की तरह काम करता है हम लोग का फिल्टर, यानी कि फ़िल्टर करना, गैस के अंदर में जितना कचरा वगैरह है वो क्या करता है, ये फिल्टर जो है फिल्टर साक लेता है, ये गैस के अंदर में जितना कचरा है। देखिए फिल्टर मार्केट में दो प्रकार का आता है दोस्तों, ये भी बता देते हैं, दो प्रकार का फिल्टर आता है। ये होता है दोस्तों सिलिका जेल फिल्टर और एक होता है दोस्तों ऑर्डिनरी फिल्टर। आप जब काम करेंगे तो आप सिलिका जेल फिल्टर लगाएंगे। सिलिका जेल फिल्टर कैसे पहचानेंगे, देखिए दोस्तों ये जो फिल्टर है, ये जो फिल्टर है ये होता है दोस्तों सिलिका जेल फिल्टर, यानी कि सिलिका जेल इसका अंदर में दाना दाना टाइप का रहेगा। देखिए ये जब आप हिलाएंगे तो इसका अंदर से दाना दाना टाइप का एक एक साउंड आएगा, ठीक है दोस्तों, यानी कि इसका अंदर में छोटा छोटा करके इसका दाना दाना टाइप का सिलिका जेल रहता है, ठीक है दोस्तों। तो ये होता है सिलिका जेल फिल्टर। और एक होता है ऑर्डिनरी फिल्टर, उसमें कोई सिलिका जेल वगैरह नहीं होता है, उसका यह यह में एक जाली होता है, यह में एक जाली होता है, ठीक है। तो वो क्या करता है दोस्तों, वो आओ जो मॉइस्चर को जो है अच्छी तरह से सोख नहीं पाता है और सामने जा कर के जो है सिस्टम में चोकिंग हो जाता है। जब देखिए एफ ए, ए इसका ये जो फिल्टर है, फिल्टर का बाल लगा रहता है कैपिलरी ट्यूब, तो कैपिलरी ट्यूब का डायमीटर छोटा होने की वजह से यहाँ में जब ऑर्डिनरी फिल्टर आप लगाएंगे तो ये क्या करेगा, कचरा वगैरह जा करके अच्छी तरह से ऑर्डिनरी फिल्टर सोख नहीं पाता है कचरा को, और जा करके जो सोरू पाइप का अंदर में जाता है, देखिए जो सोरू पाइप का अंदर में जाता है इसका डायमीटर छोटा होता है, यानी कि अंदर का जो डायमीटर है, अंदर का जो गैप है वो गैप छोटा होता है, और इसमें जा करके जो है वो कचरा फंस जाता है और सामने जो है गैस का गैस नहीं जाने देता है और कूलिंग नहीं होता है, चोकिंग हो जाता है। तो आप जो सिलिका जेल फिल्टर आप लगाएंगे तो उस सिलिका जेल फिल्टर जो है वो अच्छी तरह से वो कचरा वगैरह को सोख लेगा, आपका कूलिंग सिस्टम बढ़िया से करेगा, ठीक है। तो जब आप काम करेंगे तो आप सिलिका जेल फिल्टर ही लगाएंगे। देखिए ये जो सिलिका जेल फिल्टर होता है इसका अंदर तो सिलिका जेल होता ही है और यह में जाली होता है, यह में जाली होता है। देखिए इसका अंदर में जाली लगा हुआ होता है, देख देख सकते हैं आप, यह में जाली लगा हुआ होता है और इसका अंदर में भी इसका ये साइड में भी एक जाली लगा हुआ होता है, ठीक है। सिलिका जेल फिल्टर होता है दोस्तों। ये फिल्टर का काम यानी कि रेफ्रिजरेंट को शुद्ध करना है, यानी कि रेफ्रिजरेंट के अंदर में जितना कचरा है, जितना नमी है, इसको छाक लेना है, यानी कि फिल्टर का तरफ क्या करना है, फिल्टर करना है, ठीक है दोस्तों। ये तो समझ गए हैं। ये डिस्चार्ज लाइन से गैस कंप्रेसर से बाहर की तरफ निकलेगा, निकल के जो है कंडेंसर में जाएगा। कंडेंसर का काम है गैस को घुमा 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 करके जो है गैस को ठंडा करना है और ठंडा करने के बाद इसको भेजना है फिल्टर में। फिल्टर का काम होता है दोस्तों, फिल्टर का काम होता है रेफ्रिजरेंट के अंदर में जितना कचरा है, जितना नमी है, ठीक है, उसको सोखना, उसको सोख लेना, यानी कि एब्जॉर्ब कर लेना और फ्रेश रेफ्रिजरेंट को आगे की तरफ भेजना, ये होता है फिल्टर का काम, ठीक है दोस्तों। ये जो है फ्रेश रेफ्रिजरेंट को, यानी कि ये जो है कचरा वगैरह को सोखने के बाद, यानी कि सोखने के बाद वो क्या करता है, वो कैपिलरी ट्यूब में, यह उसका आगे का कंपोनेंट का नाम है कैपिलरी ट्यूब, यानी कि कैपिलरी ट्यूब में भेजते हैं, ठीक है दोस्तों, कैपिलरी ट्यूब में भेजते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ में एक बात आपको ध्यान देना है, देखिए यहाँ से जब गैस निकलता है, डिस्चार्ज लाइन से जब गैस निकलता है, ठीक है दोस्तों, तो हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर से गैस जाता है, ठीक है दोस्तों। हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर से गैस जा करके कंडेंसर में घूमता है और कंडेंसर में घूमने के बाद दोस्तों ये जो प्रेशर से गैस जो है, गैस प्रेशर से जो गैस है वो फिल्टर का अंदर में आता है। देखिए दोस्तों ये इस तरह प्रेशर से, इस तरह प्रेशर से गैस जो है हम लोग का कूलिंग कॉयल में हम लोग भेज देंगे तो वो कूलिंग नहीं कर पाएंगे ना, तो इसीलिए जो है हम लोगों का जो है इसका जो है टेम्परेचर और प्रेशर जो है, इसका टेम्परेचर और प्रेशर ज़्यादा है तो इसका टेम्परेचर और प्रेशर को लो करना होगा, यानी कि टेम्परेचर और प्रेशर को घटाना होगा, तब जा करके जो है हम लोग का जो है कूलिंग कॉयल में जा करके जो है वो कूलिंग करेंगे, कूलिंग कूलिंग कर पाएंगे, ठीक है दोस्तों। इसीलिए दोस्तों देखिए ये मोटा पाइप है, ठीक है, कंडेंसर का जो पाइप है यहाँ से देखिए, यहाँ से जो गैस जा रहा है यहाँ से जो है मोटा पाइप है, और ये जो फिल्टर का ये, ये फिल्टर का बाद लगा हुआ है सोरू पाइप, यानी कि कैपिलरी ट्यूब पाइप, यानी कि कैपिलरी ट्यूब पाइप, एक कैपिलरी ट्यूब जो है, एक कैपिलरी ट्यूब का अंदर में जो डायमीटर होता है दोस्तों वो जीरो पॉइंट फाइव से लेकर के zero point two M M होता है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इत, इत, इसका जो गैप है वो कितना छोटा है, ठीक है दोस्तों। जब इसका अंदर में गैस आएगा, ठीक है, यहाँ से मोटा पाइप है और मोटा पाइप से एक गैस जो है कचरा वगैरह छाँकने के बाद ये सोरू पाइप में दे देगा, ठीक है दोस्तों, यानी कि कैपिलरी ट्यूब में दे देगा, ठीक है। एक कैपिलरी ट्यूब में जब दे देगा ना तो इसका डायमीटर छोटा होने का वजह से यह क्या करेगा दोस्तों, ये जो गैस है इसका फ्लो कमती हो जाएगा, यानी कि इसका जो गति है ये गति जो है कमती हो जाएगा, और इसका जो गति कमती हो जाएगा तो इसका टेम्परेचर, इसका टेम्परेचर जो टेम्परेचर हो भी इसका कमती हो जाएगा, यानी कि जो है इसका गैस का गति कमती हो जाएगा तो इसका जो है टेम्परेचर भी कमती हो जाएगा, और टेम्परेचर कमती होने के साथ साथ गति कमती हो जाएगा, टेम्परेचर कमती हो जाएगा तो वो गैस जो है ठंडा होना शुरू हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो एक गैस जो है कैपिलरी ट्यूब का अंदर में जब आएगा तो वो गैस जो है ठंडा होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि इसका प्रेशर यहाँ से जो प्रेशर से गैस आता है टेम्परेचर से गैस आता है, यानी कि ये हमें गर्म गैस और गर्म गैस आता है टेम्परेचर, टेम्परेचर का साथ, ठीक है। टेम्परेचर गर्म गैस, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है और प्रेशर भी जो बहुत ज़्यादा है, तो इसका प्रेशर जो है हम लोग यहाँ से जो है कमती कर देंगे, यानी कि कैपिलरी ट्यूब में जब गैस आएगा तो इसका प्रेशर जो है घटना शुरू हो जाएगा, यानी कि प्रेशर कमती हो जाएगा। तो यहाँ से जब गैस आता है इसको प्रेशर भी ज़्यादा रहता है और टेम्परेचर भी ज़्यादा रहता है, ठीक है। जब कैपिलरी ट्यूब का अंदर में आएगा दोस्तों इसका डायमीटर छोटा होने का वजह से, इसका डायमीटर जो है छोटा होने का वजह से इस गैस का जो प्रेशर कमती हो जाएगा, ठीक है, फ्लो कमती हो जाएगा, और फ्लो कमती होने के साथ साथ इसका टेम्परेचर भी कमती हो जाएगा और वो गैस जो है ठंडा होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। और एक कैपिलरी ट्यूब का, कैपिलरी ट्यूब से गैस बाहर निकल के कहा जाएगा, देखिए एक कैपिलरी ट्यूब से गैस बाहर निकल के जो है ये इवापोरेटर यानी कि कूलिंग कॉयल का अंदर में एंट्री होएगा, ठीक है। ये देखिए एक कैपिलरी ट्यूब से गैस जा करके जो है कूलिंग कॉयल का अंदर में ये जो पाइप है ये पाइप से अंदर एंट्री होएगा। ये पाइप से अंदर एंट्री होने का, का बाद ये जो, ये जो गैस है यानी कि रेफ्रिजरेंट है ये क्या करेगा, ये जो इवापोरेटर है यानी कि हम लोग का जो कूलिंग कॉयल है कूलिंग कॉयल का अंदर में पूरा गैस घूमेगा, ठीक है, और गैस घूमेगा और ये गैस घूमने का वजह से देखिए ये यहाँ में जो है ठंडा करेगा और ठंडा करेगा। ये ठंडा क्यों करेगा, देखिए ये ठंडा करेगा और फ्रिज के अंदर में जो हम लोग का वेजिटेबल रखा है, फल रखा है, उसका, उसको ऊपर से वो ये जो इवापोरेटर है यानी कि ये जो कूलिंग कॉइल है, ये जो है इसको, उसका हीट को ये इसका अंदर में एब्जॉर्ब कर लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है दोस्तों। और इसका जो ठंडा है वो ठंडा जो है सब्जी और जो फल वगैरह उसको ऊपर में छोड़ देगा, ठीक है दोस्तों। यानी कि इवापोरेटर जो होता है दोस्तों, कोई स्थान का जो है, कोई स्थान का जो हीट को खींच करके अपनी तरफ खींच करके वो ठंडा प्रभाव को उसको ऊपर में छोड़ देना, ठीक है दोस्तों। वो होता है दोस्तों इवापोरेटर यानी कि कूलिंग कॉयल, ठीक है, यानी कि फ्रीजर, अब जो भी बोलो, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ में जो है ये फ्रिज के अंदर में जो फल है, वेजिटेबल है, उसका हीट को एब्जॉर्ब करके इसका अंदर जो ठंडा है वो ठंडा को उसको ऊपर में छोड़ देगा, वो होता है दोस्तों कूलिंग कॉइल यानी कि इवापोरेटर, ठीक है। तो गैस इसका अंदर से जो वो एंट्री होएगा और देखिए यहाँ से पूरा गैस घूमने के बाद ये लाइन से देखिए, ये लाइन से ये बाहर आएगा, गैस रिटर्न कंप्रेसर में आएगा। देखिए देखिए दोस्तों ये रिटर्न ए कंप्रेसर में, देखिए ये कंप्रेसर में आएगा, ठीक है दोस्तों। और ये जो पाइप होता है दोस्तों ये होता है सक्शन पाइप, और सक्शन पाइप जो है हमेशा जो है ठंडा रहता है, ठीक है दोस्तों। सक्शन पाइप जो हमेशा ठंडा रहता है, ठीक है दोस्तों। यहाँ से जो गैस जा रहा था, देखिए यहाँ में जो डिस्चार्ज लाइन से जब गैस जा रहा था तो हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर से दोस्तों गैस जा रहा था, यानी रेफ्रिजरेंट जो हम लोग का गैस है, ये जो गैस है, गैस ये हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर से यहाँ से जा रहा था, ठीक है। और पूरा घूमने का बाद देखिए, पूरा घूमने के बाद ये गैस को ठंडा कर दिया, कम कंडेंसर जो है गैस को घुमा घुमा करके जो है ठंडा कर दिया। ठंडा करने के बाद जो है ये फिल्टर में गया है। फिल्टर में जाने के बाद फिल्टर का, फिल्टर जो फिल्टर का काम क्या है, फिल्टर का काम है रेफ्रिजरेंट के अंदर में जितना कचरा है, नमी है, वो कचरा को सोखना है, ठीक है। कचरा को सोखने के बाद जो है कैपिलरी ट्यूब में गया है। कैपिलरी ट्यूब, ट्यूब का काम होता है दोस्तों, इसका डायमीटर, डायमीटर छोटा होता है तो इसका अंदर में जब गैस आता है तो इसका प्रेशर को कमती करना, ठीक है, प्रेशर को कमती करना। प्रेशर जब कमती हो जाएगा तो साथ साथ उसका टेम्परेचर भी कमती हो जाएगा, यानी कि गैस जो है गर्म गैस से ठंडा गैस में ये ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। और जो ये ठंडा गैस जो है, ये देखिए ये जो कूलिंग कॉइल है, ये कूलिंग कॉइल में यहाँ से एंट्री होगा और कूलिंग कॉइल में यहाँ से एंट्री होने के बाद दोस्तों ये जो गैस है, ये गै, पूरा गैस यानी कि रेफ्रिजरेंट जो है ये पूरा सिस्टम में, यानी कि जो इवापोरेटर है, यानी कि जो कूलिंग कॉइल है, ये कूलिंग कॉइल का पूरा कूलिंग कॉइल में जो है पूरा गैस जो है घूमेगा और घूमने के बाद जो है फ्रिज के अंदर में जितना फल है, वेजिटेबल है, वो उसका हीट को अंदर तरफ खींच लेगा। ये, ये कूलिंग कॉइल जो है हीट को अंदर तरफ खींच लेगा, उसका तरफ खींच लेगा और खींच करके जो है इसका अंदर, इसका ऊपर में जो, जो ठंडा है वो ठंडा को जो है फ्रूट और जो वेजिटेबल है उसको ऊपर में छोड़ देगा, ठीक है। और छोड़ने के बाद ये काम होता है, इसका फ्रीजर का काम होता है। और छोड़ने के बाद देखिए दोस्तों ये गैस जो है, ये गैस ये पाइप से जो है ये रिटर्न आएगा। देखिए ये पाइप से जो है ये रिटर्न आएगा। ये होता है दोस्तों इसका सक्शन लाइन, और सक्शन लाइन जो है हमेशा ठंडा रहेगा क्योंकि यहाँ से जो है लो प्रेशर गैस आता है, low pressure low temperature gas आता है, ठीक है दोस्तों। ये पाइप से जो है, ये सक्शन लाइन से जो है गैस लो प्रेशर और लो टेम्परेचर से आता है, तो इसीलिए ये पाइप ठंडा रहता है, सक्शन लाइन हमेशा ठंडा रहता है। और डिस्चार्ज लाइन से जब गैस निकलता है तो दोस्तों वो हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर रहता है, इसीलिए ये डिस्चार्ज पाइप जो है दोस्तों गर्म रहता है। और जो है देखिए ये जो सक्शन लाइन है, ये सक्शन लाइन से लो प्रेशर और लो टेम्परेचर गैस आता है, इसीलिए ये जो सक्शन लाइन है, सक्शन लाइन हमेशा ठंडा रहता है दोस्तों। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज का वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिला है दोस्तों। तो दोस्तों सीखने को मिला है प्लीज़ दोस्तों वीडियो के लिए दोस्तों एक लाइक कर देना है और चैनल में नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना है। तो चले दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।